नमस्ते दोस्तों, तो चलिए बात करते हैं प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक जीन पियाजे की। जीन पियाजे जो है स्विट्जरलैंड के थे और अपने ही बच्चों पर इन्होंने प्रयोग किया था और अपने ही बच्चों पर प्रयोग करके इन्होंने एक सिद्धांत बनाया था जो मनोविज्ञान पर आधारित था और उस सिद्धांत का नाम है संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत। ठीक है, संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत को हम मस्तिष्क का सिद्धांत भी कह सकते हैं, मतलब मस्तिष्क के विकास का सिद्धांत भी इसे हम कह सकते हैं। अब संज्ञान, पहला प्रश्न ये होता है कि संज्ञान क्या होता है। ठीक है, संज्ञान किसी भी मनुष्य या प्राणी का, ठीक है, प्राणी का वह ज्ञान है, ठीक है, जो उसने अर्जित किया है, किससे, वातावरण से या फिर उद्दीपक वस्तु से। उद्दीपक वस्तु का मतलब क्या है, जैसे कोई उद्दीपन क्या होता है कि उद्दीप्त कर देना, कि उसके आसपास माहौल ऐसा बना देना कि वो चीज़ अपने आप उत्पन्न हो जाए, उस चीज़ को ज्ञान हो जाए, ठीक है, किसी भी चीज़ को। या उद्दीपक बोलते हैं, जैसे चुंबक है, सबसे बड़ा अच्छा उदाहरण इसका यह है कि चुंबक के सामने यदि आप दूसरे चुंबक को रखोगे तो उसके अंदर वो उद्दीपक उत्पन्न कर देगा, उद्दीपक उत्पन्न कर देगा और वो हिलने लग जाएगा, उसमें क्रिया होने लग जाएगी। ठीक है, तो उद्दीपक जगत से कह सकते हैं या फिर बाह्य जगत से। तो यहाँ से जिस भी तरह का ज्ञान, ठीक है, जो प्राप्त होता है उसी को हम संज्ञानात्मक ज्ञान कहते हैं। और ये ज्ञान जो है कई प्रकार का हो सकता है। जैसे ये ज्ञान कौन-कौन सा, मतलब किस किस ज्ञान को हम संज्ञानात्मक ज्ञान कह सकते हैं, तो जैसे ध्यान केंद्रित करना है, ठीक है, इस, ठीक है, ध्यान केंद्रित, केंद्रित करना, और इसके अलावा स्मरण करना, चिंतन करना, कल्पना कर पाना, ठीक है, अधिगम हो गया, और वर्गीकरण कर पाना, ये सभी प्रकार का ज्ञान जो होता है वो संज्ञानात्मक कहलाता है और इसी के विकास का सिद्धांत जो है जीन पियाजे ने दिया था। इसके अलावा और भी कई चीज़ों को हम संज्ञानात्मक कह सकते हैं, जैसे कि विचारों का निर्माण है, ठीक है, विचारों का निर्माण, ठीक है, या फिर समस्याओं का समाधान कर पाना, ठीक है, समस्या समाधान कर पाना, तो ये सब संज्ञानात्मक चीज़ें हो जाती हैं और इन्हीं के विकास का सिद्धांत जो है वो जीन पियाजे ने दिया था और इसीलिए जीन पियाजे को विकासात्मक, मतलब कि संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत इन्होंने दिया था, तो इसीलिए जीन पियाजे को विकासात्मक सिद्धांत का पिता भी माना जाता है। विकासात्मक या संज्ञानात्मक मनोविज्ञान का जनक इन्हें कहा जाता है, ठीक है, जीन पियाजे को। अब संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत तो वाइगोत्सकी ने भी दिया है, तो उसमें और इसमें क्या फ़र्क है उसको हम अगली वीडियो में, वाइगोत्सकी के बारे में मैं अगली वीडियो में बताऊंगा और हम जानेंगे कि क्या फ़र्क है जीन पियाजे और संज्ञान और वाइगोत्सकी के संज्ञानात्मक विकास में, ठीक है। अभी हम जीन पियाजे की बात करेंगे तो विकासात्मक या संविज्ञानात्मक संज्ञानात्मक मनोविज्ञान का जनक जीन पियाजे को इसलिए कहा जाता है क्योंकि इन्होंने संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत दिया, ठीक है। और अपने ही बच्चों पर इन्होंने प्रयोग किए और इसको इन्होंने चार भागों में बांटा। और चार भागों में बांटने से पहले हम ये समझते हैं कि जो संज्ञानात्मक विकास है ये शुरू कहाँ से होता है और इसका समापन कहाँ पर होता है। तो ये संज्ञानात्मक विकास जो है, विकासात्मक मनोविज्ञान जो है ये गर्भावस्था से शुरू होता है, ठीक है, और जीवन पर्यंत चलता रहता है, ठीक है, जीवन पर्यंत मतलब गर्भावस्था से लेकर के विकास की प्रक्रिया शुरू होती है, विकास की प्रक्रिया, और जन्म के दो वर्ष जब हो जाते हैं, ठीक है, दो वर्ष के पश्चात वृद्धावस्था तक या जीवन पर्यंत तक संज्ञानात्मक या विकासात्मक मनोविज्ञान या विकासात्मक संज्ञानात्मक विकास मनुष्य का होता रहता है, ठीक है। तो ये सिद्धांत उन्होंने दिया। जीन पियाजे का जो सिद्धांत है ये इस बात पर आधारित था कि बालक में बालक में बुद्धि का विकास किस प्रकार होता है, ठीक है। इस सिद्धांत, इसी बात को जानने के लिए उन्होंने प्रयोग किए और जो प्रयोग उन्होंने किए वो अपने स्वयं के बच्चों पर किए, ठीक है, और उसी के आधार पर उन्होंने जो है संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत दिया। अब बात यह है कि सिद्धांत कौन सा दिया उन्होंने, ठीक है। सिद्धांत का मतलब संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत तो दिया, सिद्धांत में कहा क्या उन्होंने? तो जीन पियाजे ने कहा कि बालक में बुद्धि का विकास जो है, ये कथन भी कई बार आ जाता है प्रश्न में कि बालक में बुद्धि का विकास उनके जन्म के साथ जुड़ा हुआ है। ये कथन किसने कहा? ठीक है, ये कथन किसका है या किसके सिद्धांत के अनुसार ये कथन जो है ठीक बैठता है? तो ये अगर प्रश्न आता है तो आप सीधे से लगाएंगे जीन पियाजे। ठीक है, तो बालक में बुद्धि का विकास उनके जन्म के साथ जुड़ा हुआ है। ठीक है, ये सिद्धांत उन्होंने अपने, ये अपने सिद्धांत में उन्होंने कहा। अब पियाजे ने कहा कि बालक जब पैदा होता है तो वो कुछ जन्मजात प्रवृत्तियों को लेकर के और कुछ जन्मजात क्रियाओं को लेकर के पैदा होता है, जैसे कि चूसना, ठीक है, जैसे कि अंगूठा चूसता रहता है वो हर हरदम, और कुछ भी चीज़ है उसको मुंह में डाल देता है। ठीक है, तो कुछ भी चीज़ को खाने की प्रवृत्ति या मुंह में डालने की प्रवृत्ति, ठीक है, तो ये इसके साथ वो उत्पन्न होता है। देखना, ठीक है, हर चीज़ को वो देखता रहता है, टकटकी लगा के अगर देख लिया तो देखता ही रहता है। ठीक है, पकड़ना, हर किसी चीज़ को पकड़ने की कोशिश करता है, पकड़ दिया तो छोड़ छोड़ता नहीं है फिर एक बार बच्चा जो है अपने हाथों से पकड़ना। तो कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनके साथ जो बालक है वो कुछ जन्मजात प्रवृत्तियों के साथ पैदा होता है, या फिर वस्तु को वस्तु तक पहुंचना, ठीक है, वस्तु तक पहुंचना। और इसी बात का जो दूसरा पक्ष है वो ये है कि जब बालक बड़ा होता है तो उसकी बुद्धि का दायरा जो है वो बढ़ जाता है। ठीक है, उसकी शारीरिक क्रियाएं करने में सक्षम तो वो हो जाता है, लेकिन उसकी बुद्धि का दायरा बढ़ जाता है और फिर वह हर किसी चीज़ की ओर नहीं जाता है। ठीक है, उसको पता है कि मुझे कौन सी चीज़ को पकड़ना है, कौन सी चीज़ छोड़नी है, किससे दूर रहना है, किसके पास जाना है, तो ये चीज़ें फिर वो जानने लग जाता है। ठीक है, तो ये उनके सिद्धांत के मुख्य दो बातें थी। और इन्हीं बातों को यदि हम क्रमिक विकास में डालकर देखें तो जीन पियाजे ने बालक में बुद्धि के विकास को मुख्य रूप से चार, मतलब उन्होंने बालक में बुद्धि के विकास के चार स्तर निर्धारित किए हैं। सबसे पहला जो स्तर है वो है संवेदी गामक अवस्था। दूसरी जो इसका दूसरा स्तर है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। ठीक है, इसका तीसरा स्तर है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था और इसका चौथा स्तर है औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था। ठीक है, अब किस वर्ग से, मतलब किस आयु से किस आयु तक का जो बालक है वो संवेदी गामक अवस्था का माना जाएगा, तो जन्म से लेकर के दो वर्ष तक का जो बालक है, दो वर्ष तक, ठीक है, वो जो होगा संवेदी गामक अवस्था का होगा। अब इसको विस्तार से समझेंगे अच्छी तरह से। पूर्व संक्रियात्मक अवस्था जो है वो दो से लेकर के सात वर्ष की आयु के बच्चों में ये विकास देखा जाता है। मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में बालक तब आता है जब वह सात से लेकर के ग्यारह वर्ष की आयु का होता है और ग्यारह वर्ष के बाद जो है बालक में औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था में वो प्रवेश कर चुका होता है और वो समझ जाता है कि मतलब तार्किक चिंतन करना, ये सब चीज़ें उसके अंदर आ जाती हैं। अब हमें ये जानना है कि संवेदीगामक अवस्था में बालक की क्या प्रवृत्तियाँ होती हैं, ठीक है, या फिर पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में, औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था में बालक की क्या प्रवृत्तियाँ होती हैं, क्या-क्या उसकी रुचियाँ होती हैं, किस तरह उसकी बुद्धि जो है वो रिफ्लेक्ट करती है और किस तरह से वो बुद्धि के विभिन्न स्तरों को छूता हुआ बुद्धि को, उसके बुद्धि का विकास होता है, ठीक है। तो अब हम यहाँ से एक एक पॉइंट के सभी पॉइंट्स को समझेंगे कि उसकी कौन-कौन सी प्रक्रियाएं होती हैं और कौन-कौन से बदलाव मानव, जो बालक में इन अलग-अलग अवस्थाओं में देखे जाते हैं, जहाँ से प्रश्न बनते हैं हमेशा।
चलिए जानते हैं इसके बारे में। पियाजे द्वारा प्रतिपादित इस सिद्धांत को संज्ञानात्मक विकास के नाम से जाना जाता है। पियाजे ने बताया कि मनोवैज्ञानिकों ने मानव विकास के तीन प्रमुख पक्ष बताए हैं। पहला है जैविकीय परिपक्वता, दूसरा है मौलिक पर्यावरण के साथ अनुभव और तीसरा है सामाजिक पर्यावरण के साथ अनुभव। ठीक है, पियाजे ने एक और पक्ष का समावेश किया जिससे सं, जिसे संतुलनीकरण कहा जाता है। संतुलितकरण उपयुक्त तीनों पक्षों के मध्य समन्वय स्थापित करता है। इस आधार पर पियाजे ने एक दृष्टिकोण विकसित किया जिसे स्कीमा के नाम से जाना जाता है और स्कीमा से संबंधित प्रश्न अक्सर एग्जाम्स में या फिर CTET में तो आते ही आते हैं। ठीक है, स्कीमा क्या है? पियाजे कहते हैं कि संतुलनीकरण ही स्कीमा है। स्कीमा को सही रूप में समझने के लिए तीन अवधारणाओं को समझना बहुत अत्यंत आवश्यक है। ठीक है, पहली अवधारणा क्या है? संतुलनीकरण। इस ये क्या है? विकास के लिए संतुलन एक अनिवार्य शर्त है, क्योंकि संतुलन ही जैविक परिपक्वता, भौतिक पर्यावरण और सामाजिक पर्यावरण के साथ समन्वय स्थापित करता है। इसके अभाव में किसी भी प्राणी का विकास संभव नहीं है। पियाजे ने संतुलनीकरण को स्वचालित आरोही प्रक्रिया कहा है, जो व्यक्ति के विकास को धीरे-धीरे आगे बढ़ाती है। यह संतुलनीकरण ही पियाजे के अनुसार क्या है? स्कीमा है। स्कीमा की संरचना की ग्राहिता एक प्रमुख प्रक्रिया है। इस प्रक्रिया में दो तत्व होते हैं, पहला है आत्मीकरण और दूसरा है समंजन। आत्मीकरण क्या है? आत्मीकरण को किसी व्यक्ति की वह योग्यता या क्षमता को कहा जा सकता है जिसके सहयोग से वह नवी स्थितियों के साथ अपना समन्वय स्थापित करता है। समंजन क्या होता है? समंजन का अर्थ है कि पूर्व अनुभवों की पृष्ठभूमि में नवीन अनुभवों का आत्मीकरण, अर्थात वातावरण से ज्ञान प्राप्त करने में बालक के पूर्व अनुभव भी सहायक होते हैं, जो समंजन कहलाते हैं। समंजन का मतलब आप सीधे सीधे समझिए कि पूर्व अनुभव जो कि ज्ञान प्राप्त करने में सहायक होते हैं। बालक जैसे जैसे अपने पर्यावरण या अपने वातावरण से समंजन और आत्मीकरण करता जाता है, उसका संज्ञानात्मक विकास आगे बढ़ता जाता है। जीन पियाजे ने स्कीमा के साथ साथ बालक के बौद्धिक विकास की अवस्थाएं भी बताई हैं, जो कि निम्नलिखित हैं।
जिनके नामों के बारे में हम जान चुके हैं और अब उनके बारे में विस्तृत रूप से हमें समझना है। जिसे पहला है संवेदी गतिक काल या संवेदी गामक अवस्था अवस्था भी जिसे कहा गया था। पियाजे के अनुसार यह अवस्था जन्म से लेकर दो वर्ष तक होती है। इस काल को संवेदी गतिक काल इसलिए कहा गया है क्योंकि इस समय में बालक अपने आसपास के पर्यावरण को समझने लगता है। सारांशतः इस काल में बालक अपना ध्यान किसी चीज़ पर बहुत ही थोड़े समय के लिए केंद्रित कर सकता है। उसका केवल संवेगात्मक जैसे स्पर्श, स्वाद, गंध, श्रवण, दृश्य आदि का विकास होता है। भाषा के स्थान पर संकेतों का प्रयोग वह करता है और कहने की मुद्रा, कहने के ढंग और भावनाओं को समझने लगता है। ठीक है, उस अवस्था के अंत तक अनेक शब्द भी वह बोल सकता है। दूसरी अवस्था है या दूसरा काल है पूर्व संक्रियात्मक काल। दो वर्ष से लेकर के सात वर्ष तक की आयु में होता है और इस अवस्था में बालक में आत्मकेंद्रित चिंतन की प्रवृत्ति रहती है। उसका चिंतन साधारण एवं सरल होता है। वह भाषा के माध्यम से अपने विचारों को व्यक्त करता है। उदाहरण के लिए एक लंबा और दूसरा चौड़ा एक दो गिलास हैं जिसमें पानी भरा हुआ है बराबर मात्रा में। उसके बारे में बालक यह तो बता सकता है कि लंबे गिलास में पानी चौड़े गिलास की तुलना में अधिक है, परंतु यह नहीं बता सकता कि दूसरे गिलास की चौड़ाई अधिक है, अतः जो है वो पानी कम लग रहा है, ठीक है, जबकि पानी जो है वो बराबर है। तीसरा जो अवस्था है, तीसरा जो काल है वो है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। ये अवस्था सात से लेकर ग्यारह वर्ष के मध्य की अवस्था है। इस अवस्था में बच्चा अमूर्त एवं तार्किक उदाहरणों को समझने लगता है। बच्चों की आत्मकेंद्रित अवस्था जो स्थिति थी, परिस्थिति थी, वो कम होने लगती है और पूछे गए प्रश्नों का सही उत्तर देने लगता है वह। इस अवस्था में बालक तथ्यों का सारणीयन, मतलब उनकी सारणी बनाना, सूची बनाना, वर्गीकरण कर पाना और अनुरूपीकरण कर पाना प्रारंभ कर देता है। चौथी अवस्था है औपचारिक संक्रिया काल, ठीक है। इस अवस्था में बालक जब 11 से 15 वर्ष की उम्र में होता है तो वह औपचारिक संक्रिया काल में होता है। इस समय बालक विचार करने की योग्यता, चिंतन शक्ति और अर्जित कर लेता है। वह अमूर्त संबंधों के विषय में चिंतन कर सकता है एवं समस्या समाधान भी कर सकता है। इस प्रकार यह सउद्देश्य चिंतन की अवस्था है। इस काल में बालक तादात्म्यीकरण, निषेधीकरण, पारस्परिक संबद्धता, संबंधता तथा सहसंबंध रूपांतरण, ये चार क्रियाएं करने लगता है, जिन्हें पियाजे ने I N R C यानी कि आइडेंटिफिकेशन, नेगेशन, रेसिप्रोकलनेस और को रिलेटिव ट्रांसफॉर्मेशन यानी कि I N R C इनके द्वारा अभिव्यक्त किया है।
पियाजे ने उपरोक्त अवस्थाओं के अतिरिक्त नैतिक और धार्मिक विकास का भी अध्ययन किया है तथा पियाजे ने नैतिकता को दो रूपों में देखा, आश्रित अवस्था और स्वायत्त अवस्था, तथा आयु वर्गों के अनुसार इन्हें पुनः अलग-अलग भागों में विभाजित किया है। नैतिक विकास की कौन सी अवस्थाएं हैं? आश्रित अवस्था जो कि पहली अवस्था है, इसमें बालक माता-पिता की बातें अनिवार्य रूप से मानते हैं और उन सभी बातों या नियमों को मानने के लिए बाध्य होते हैं। ठीक है, इस अवस्था को फिर तीन भागों में बांटा है। पहली है अनौमी। यह अवस्था प्रारंभ से लेकर पाँच वर्ष तक की अवस्था है। इस अवस्था में बालक माता-पिता व समीपजनों के कार्यों की नकल करता है, नैतिक आचरणों में माता-पिता का अनुसरण करता है। इसे प्राकृतिक परिणामों का अनुशासन कहा जाता है। वह अपने से बड़ों का विरोध नहीं करता तथा उनकी हर बात को स्वीकार करता है। दूसरी अवस्था है अधिकारी परायत्ता। पाँच से आठ वर्ष के मध्य यह होती है। इसमें बालक समाज द्वारा बताए गए अच्छे नैतिक नियमों को मानने के लिए बाध्य होता है। बालक पुरस्कार एवं दंड द्वारा नियंत्रित होता है। वह अपने संवेगों पर नियंत्रण रखता है तथा आज्ञाकारी होता है। तीसरा है परायत्ता। यह अवस्था नौ वर्ष से लेकर के तेरह वर्ष तक की अवस्था होती है और इस समय बालक में सहयोग की भावना का विकास होने लगता है। उसमें ईमानदारी, न्यायप्रियता, सहयोग और परोपकार जैसी भावनाएं विकसित होने लगती हैं तथा विवेक उसमें आ जाता है। विवेक का मतलब अच्छा और बुरे में फ़र्क जान पाना। ठीक है, दूसरी जो अवस्था है वो है स्वायत्ता। यह अवस्था होती है तेरह वर्ष से लेकर अट्ठारह वर्ष तक की अवस्था। इस अवस्था में बालक में बालक यह समझने लगता है कि नैतिक नियम हमारे व्यवहार का नियामक है, यह व्यक्ति के अंतःकरण की उपज है। अतः बालक अपनी व्यवहारों के प्रति, अपने व्यवहारों के प्रति पूर्ण रूप से उत्तरदायी होता है। उसका व्यवहार स्वनिर्धारित होता है। वह न तो सत्ता द्वारा न ही समाज के द्वारा नियंत्रित होता है, बल्कि मानवता के आधार पर निर्मित प्रेम, सहानुभूति जैसे नैतिक आचरणों के अनुसार चलता है।
अब प्रश्न ये है, अंतिम जो इस वीडियो का चरण है वो ये है कि प्रश्न किस तरह का बन जाता है जीन पियाजे से संबंधित। तो जीन पियाजे से संबंधित कोई भी प्रश्न यदि आपको, किसी भी प्रश्न का उत्तर यदि आपको देना है तो आपको चार बातों को मुख्य रूप से याद रखना है। सबसे पहली बात जो है वो है मतलब जो परिचयात्मक बात जिसे हम कहेंगे कि जीन पियाजे जो है वो स्विट्जरलैंड के हैं, मनोवैज्ञानिक हैं और संज्ञानात्मक विकास पर इन्होंने, संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत इन्होंने दिया है और अपने ही बच्चों पर उसका प्रयोग इन्होंने किया था। इसके साथ साथ आपको इस बात का भी ध्यान रखना है कि संज्ञानात्मक में संज्ञान शब्द का क्या मतलब है। मतलब मनुष्य का वह ज्ञान, प्राणी का या बालक का वह ज्ञान जो उसने बाहरी जगत से, ठीक है, बाह्य जगत से या अपने वातावरण से प्राप्त किया है, और वो कई तरह का हो सकता है। क्योंकि मस्तिष्क के विकास की बात हो रही है, संज्ञान के विकास की बात हो रही है, तो वो ज्ञान कैसा होगा, मस्तिष्क से ही संबंधित होगा। जैसे कि ध्यान केंद्रित करना, चिंतन करना, मनन करना, विचार प्रकट करना, वर्गीकरण कर पाना, निरीक्षण कर पाना, समस्या समाधान कर पाना, प्रत्यक्षीकरण आदि कर पाना, तो ये सब तरह के जो ज्ञान है वो बाह्य जगत से या फिर वातावरण से जब मनुष्य प्राप्त करता है तो उसी को कहते हैं संज्ञान, ठीक है। और उसी संज्ञान के विकास का सिद्धांत जो है दिया है जीन पियाजे ने, और इसीलिए इनको विकासात्मक विज्ञान या संज्ञानात्मक विकास या संज्ञानात्मक विज्ञान का जनक भी इन्हें कहा जाता है, ठीक है। तो ये हो गया परिचयात्मक बात जो आपको पता होनी चाहिए। दूसरी बात जो इसमें आपको याद रखनी है वो ये है कि जीन पियाजे ने अपने इस सिद्धांत को चार भागों में विभाजित किया है। पहला भाग है या पहली अवस्था है संवेदी गामक अवस्था, दूसरी अवस्था है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, तीसरी अवस्था है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था और चौथी अवस्था है औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, ठीक है। तो दो बातें आपको याद रखनी है। तीसरी बात जो आपको याद रखनी है वो ये है कि संवेदी गामक अवस्था में बालक के विकास में कौन सा बालक आता है? जो बालक जन्म से लेकर के दो वर्ष की आयु का होता है, ठीक है। फिर पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में वे बालकों, उन बालकों को रखा जाता है जिनकी आयु दो से लेकर के सात वर्ष के बीच में है। और फिर मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में उन बालकों को रखा जाता है जिनकी आयु सात से लेकर ग्यारह वर्ष की है। और औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था में उन बालकों को रखा जाता है जो ग्यारह वर्ष से अधिक वर्ष के हैं या जिनकी आयु ग्यारह वर्ष से अधिक है, ठीक है। इसके बाद तो चौथी बात और अंतिम बात आपको याद रखनी है वो सिर्फ यही है कि संवेदीगामक अवस्था में बालक की कौन-कौन सी क्रियाएं होती हैं, उसके कौन-कौन से चेष्टाएं होती हैं, उनके कौन-कौन सी गतिविधियां होती हैं, ठीक है। और पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में कौन-कौन सी उनकी गतिविधियां होती हैं, चेष्टाएं होती हैं, किस प्रकार से बदलाव उनमें आ रहे होते हैं उनके मस्तिष्क में, ठीक है, किस तरह से उनमें जो है समा चीज़ों को एक्सेप्ट करने के, मतलब किसी भी ज्ञान को धारण करने में किस तरह के बदलाव उनके मस्तिष्क में आ रहे हैं। और फिर मूर्त संक्रियात्मक अवस्था और औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था में किस तरह के बदलाव उनमें देखे जाते हैं, क्या वो बदलाव मतलब प्लस में है या माइनस में है, इन सब बातों को जीन पियाजे ने किस तरह से रखा है, जो कि मैंने बता दिया है अभी वीडियो में, उन सभी बिंदुओं को आप एक बार देख लेंगे तो ये चारों चीज़ें आपको आपको याद हो जाएंगी, ठीक है। तो पहला भाग परिचयात्मक, दूसरा कितने भागों में उन्होंने बांटा है, तीसरा किस वर्ष से किस वर्ष के मध्य अपने इन चार चरणों में, चार अवस्थाओं में उन्होंने बालक को रखा है, और उन चारों अवस्थाओं में अलग-अलग आयु के जो बालक हैं उनकी कौन-कौन सी गतिविधियां रहती हैं। इन चार चीज़ों को यदि आप समझ लेंगे तो जीन पियाजे से संबंधित मुझे लगता है कि कोई भी प्रश्न आप आराम से कर लेंगे। ये याद रखना कि संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत जो है जीन पियाजे ने भी दिया है और वाइगोत्सकी ने भी दिया है, उनका सिद्धांत भी यही है, लेकिन उनके सिद्धांत में क्या विभिन्नताएं हैं और किस तरह से ये दोनों सिद्धांत एक दूसरे से संबंधित हैं, इनके विषय में मैं अगली वीडियो में आपसे चर्चा करूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको हमारी चैनल की सभी वीडियो चाहते हैं तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए इस चैनल को, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए ताकि अगली वीडियो अपलोड होते ही आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। धन्यवाद।